Hello friends, Kajal's kitchen club में आपका स्वागत है।
तो आज हम बनाएंगे mango ice cream बिना गैस जलाए, बिना ज़्यादा झंझट के, सिर्फ तीन चीज़ों से ये आइसक्रीम बनकर तैयार होता है। और फ्रेंड्स, ये आइसक्रीम बाहर से भी बहुत ही ज़्यादा क्रीमी और टेस्टी बनकर तैयार होगा। और हाँ फ्रेंड्स, इसे बनाना इतना आसान है कि आपके घर का कोई भी मेंबर इसे बहुत ही आसानी से बना पाएगा। तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लेते हुए जल्दी से इस आइसक्रीम को बनाना स्टार्ट करते हैं।
और हाँ, मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो उसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो उसे जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
Mango ice cream बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक मिक्सी जार ले लिया है और अब हम इसके अंदर डालेंगे मैंगो। तो यहाँ पर मैंने वन कप मैंगो लिया है और इसे इस तरीके से कट कर लिया है। तो आप चाहो वो मैंगो का यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। और अब हम इसके अंदर डालेंगे Condensed milk. तो यहाँ पर मैंने जो होममेड Condensed milk है वो यूज़ किया है। आप इसकी जगह पे जो बाज़ार में मिलता है उसका भी यूज़ कर सकते हो। घर पे कैसे Condensed milk बनाया जाए उसका वीडियो भी मैंने आपके साथ पहले शेयर किया है, उसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से जाकर आप इस वीडियो को देख सकते हो। तो इस आधे कप Condensed milk को हम इसके अंदर डाल देंगे और आप घर पे Condensed milk बनाओगे तो बाज़ार से बहुत ही कम दाम में बनकर तैयार होगा। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो Condensed milk डालने के बाद अब हम इस मिक्सी जार को कवर करके इसे ग्राइंड कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए कि मैंने इसे अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और ये एकदम स्मूथ हमारा पल्प बनकर तैयार है। तो थोड़ी देर इसे हम साइड में रख देते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक बॉल ले लिया है और अब हम इसके अंदर डालेंगे whipping cream. तो यहाँ पर मैंने एक कप whipping cream ली है, तो इसे मैं इसके अंदर डाल देती हूँ और अब हम इसे बीटर की मदद से बीट लेते हैं। तो यहाँ पर इसे पहले हमें बहुत ज़्यादा नहीं बीटना है, बस हल्का सा ये थोड़ा सा फ्लफ़ी और स्मूथ हो जाए उतना ही हमें यहाँ पर पहले हम इसे बीटेंगे। तो यहाँ पर ये आप देखिए कि ये थोड़ा सा हल्का फ्लफ़ी हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, बीटर को ऑफ करके इसे साइड में रख देते हैं और हमने जो पल्प रेडी किया है मैंगो का उसे हम इसके अंदर डाल देते हैं पहले। तो सारा पल्प हम इसके अंदर डाल देंगे और फ्रेंड्स ये देखिए तीन ही चीज़ों से ये हमारा आइसक्रीम बेस बनकर तैयार होता है। तो पल्प को डालने के बाद अब हम वापस से बीटर चलाकर इसे वापस से अच्छे से बीट लेते हैं इस तरीके से। थोड़ा सा बीटर चलाने के बाद अब हम इस बेस के अंदर चम्मच या फिर स्पैटूला की मदद से इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे क्या होगा कि कहीं पर भी whipping cream या फिर पल्प अकेला रह गया होगा तो उसे अच्छे से मिक्स करने से हम वापस से इसे बीट लेंगे तो उसमें आसानी रहेगी। तो अब हम इसको वापस से अच्छे से बीट लेते हैं। बहुत ज़्यादा यहाँ पर नहीं बीटना है, बस इसके अंदर सॉफ्ट पीक आ जाए उतना ही हमें यहाँ पर इसे बीटना है। देखिए ये सॉफ्ट पीक आ चुके हैं इसके अंदर। तो अब आप देखिए कि हमारा जो आइसक्रीम का बेस है वो बनकर तैयार है।
तो आइसक्रीम जमाने के लिए यहाँ पर मेरे पास इस तरीके का एयरटाइट डिब्बा था तो वो मैंने लिया है। आप अपने हिसाब से कोई भी डिब्बा यूज़ कर सकते हो, बस वो अच्छे से कवर हो पाए उस तरीके का डिब्बा लीजिएगा। तो अब हमने जो बेस रेडी करके रखा है उसे हम इस डिब्बे के अंदर डाल देते हैं और आप देख सकते हो फ्रेंड, एकदम क्रीमी टेक्सचर वाला हमारा आइसक्रीम बेस बनकर तैयार हुआ है। तो अब हम इस डिब्बे को हल्का सा टैप कर लेंगे जिससे ये सारी जगह पे अच्छे से सेट हो जाए। तो अब हम इसे कवर करेंगे। तो यहाँ पर मेरे पास फॉइल पेपर था तो मैं उसका यूज़ कर रही हूँ। आप इसकी जगह पे क्लिंग रैप या फिर आपके पास कोई भी दूध की थैली हो तो उसे भी आप अच्छे से वॉश कर लीजिए और इसके ऊपर लगा लीजिए और इसको बेस के साथ अच्छे से टच हो उस तरीके से मैं लगा रही हूँ, जिससे क्या होगा कि इसे हम जब फ्रीज़ में सेट होने के लिए रखेंगे तो इसके अंदर जो है वो ऊपर से बर्फ़ ना आए, इसलिए ये करना ज़रूरी है। तो इसे मैं अच्छे से कवर कर लेती हूँ और अब हम इसे ढक्कन से इस तरीके से ढक देंगे और इसे हम फ्रीज़ में सात से आठ घंटे के लिए या फिर ओवरनाइट के लिए फ्रीज़र में सेट होने के लिए रख देंगे। तो मैंने इस आइसक्रीम को फ्रीज़र में ओवरनाइट के लिए जमने के लिए रख दिया था और ये अच्छे से जम चुका है, देखिए आप। तो अब हम इसमें से आइसक्रीम को सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो फ्रेंड्स, एकदम क्रीमी टेक्सचर वाला ये बाहर से भी बहुत ही अच्छा घर पर आइसक्रीम बनकर तैयार है। तो आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और हाँ फ्रेंड्स, आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो ऐसे ही नए वीडियो के साथ जल्दी ही मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।